अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं आपके साथ चना मसाले की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो कि बहुत ही आसानी से बन जाती है, घर की चीज़ों से बन जाती है और आपको इसके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं करना पड़ता है। इसके लिए मैंने लिए है 150 ग्राम बॉइल्ड चने लिए हैं मैंने। इसे मैंने पाँच छः घंटा पानी में भिगो के रख दिया था और फिर उसके बाद मैंने इसे बॉईल कर दिया। बॉईल करने के टाइम पे मैंने सिर्फ इसमें थोड़ा सा नमक ऐड किया था। अभी मैंने एक कढ़ाई ले ली है जिसमें आपको टू टेबलस्पून ऑयल ऐड करना है। ऑयल को हमको थोड़ा अच्छी तरह से गरम कर लेना है। जब थोड़ा सा ऑयल गरम हो जाए तो उसके अंदर आपको एक कप onion डालना है। मैंने स्लाइस onion लिया है, आप जैसे भी डाल सकते हो। आप इसमें पेस्ट भी ऐड कर सकते हो, onion पेस्ट। मैंने ऐसी स्लाइस में ऐड कर दिया है। उसे आपको अच्छी तरह से भून लेना है जब तक कि जो आपका onion है वो लाइट पिंक कलर का ना हो जाए। और साथ ही में मैं आपसे ये भी कहना चाहती हूँ, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, ये फ्री है। और आप साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हो तो मेरी आने वाली रेसिपीज़ की नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएगी। अभी हम इसमें one tablespoon ginger and garlic paste add कर देंगे। जिंजर एंड गार्लिक पेस्ट को भी आपको onion के साथ बहुत ही अच्छे तरह से मिक्स कर लेना है। आप इसे अच्छी तरह से मिक्स करके करते जाइए ताकि जो जिंजर एंड गार्लिक में एक थोड़ी सी स्मेल होती है वो कम हो जाए। और उसके बाद हम सारे मसाले, ड्राई मसाले ऐड कर देंगे इसके अंदर। ये देखिए, अभी हम इसमें हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे और साथ ही में दो टीस्पून इसमें कोरिएंडर पाउडर ऐड कर देंगे। ये सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली ऐड कर सकते हो और इसे मिक्स कर देंगे। अच्छे से आपको मिक्स करना है ताकि सारे मसाले, onion, जिंजर सारे एक साथ मिक्स हो जाए अच्छे से। ये देखिए, इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज हो गया है। अभी हम इसमें one tablespoon green chilli paste add कर देंगे। ये घर पे ही मैंने नॉर्मल ग्रीन चिली पेस्ट बनाया है। आपके पास अगर कोई रेडीमेड भी हो तो वो भी आप ऐड कर सकते हो। ग्रीन चिली से इसमें बहुत अच्छा टेस्ट होगा क्योंकि इसमें आ, मैंने रेड चिली पाउडर ऐड नहीं किया है, तो ग्रीन हरे मसाले में इसे बनाया है। तो आप ग्रीन चिली और कोरिएंडर का पेस्ट बना के इसमें ऐड कर सकते हो और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। थोड़ा सा हाँ, इसमें मैंने पानी ऐड किया है, हाफ कप पानी ऐड किया है ताकि मसाले अच्छे से मिक्स हो जाए। दो से तीन मिनट आपको इसे और भुनना है ताकि जो भी हमने इसमें मसाले ऐड किए हैं और ऑयल ऐड किया है वो सरफेस पे आ जाए। तो जैसे ही ऑयल सरफेस पे आ जाएगा हम इसमें बॉयल चने हमारे ऐड कर देंगे जो कि हमने पहले से बॉईल करके रखे हैं।
ये देखिए, इसमें अभी मैंने चना ऐड कर दिया है। आपको इसे भी अच्छी तरह से भून लेना है। कम से कम चार से पाँच मिनट आपको इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे अच्छी तरह से भून लेना है ताकि पूरे मसालों के साथ चना भी मिक्स हो जाए और चने में भी मसालों का फ्लेवर ऐड हो जाए। मसाले अच्छे से चने में मिक्स हो गए हैं और चना भी अभी ड्राई हो गया है। अच्छे से हमारा चना मसाला रेडी हो गया है। बस अभी इसमें आपको सिर्फ हाफ टी स्पून चाट मसाला पाउडर ऐड कर देना है। चाट मसाला डालने से क्या होता है, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है और चटपटा सा टेस्ट हो जाता है। और साथ ही में आप इसमें गार्निशिंग में फ्रेश कोरिएंडर लीव्स भी ऐड कर सकते हो। मैंने हाँ, थोड़े से कोरिएंडर लीव्स इसमें ऐड कर दिए। गार्निशिंग के लिए भी बहुत अच्छा लगता है। आप जब इसको प्लेटिंग करते हो तो उसमें भी कलरफुल हो जाते हैं। हमारा जो भी रेसिपी होता है वो कलरफुल दिखता है इसकी वजह से। तो मैं ज़्यादातर कोशिश करती हूँ कि मैं कोरिएंडर लीव्स ऐड करूँ। साथ ही मैं आपसे इतना ही कहना चाहूँगी फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you. अल्लाह हाफिज़।